मुझे आप ये बताइए, आप बोल रहे हैं कि मुसलमानों को सब दे दिया जाएगा, किस आधार पर प्रधानमंत्री करें? कोई प्रधानमंत्री से पूछ रहा है? किस, आपको क्या लगता है किस आधार पर प्रधानमंत्री बोल रहे हैं?
नहीं, वो तो हमें बोला गया है जो डंकापति बोल दें उसे कम से कम हमें तीन दिन तक दोहराना है। सारा गोदी मीडिया मिलकर कम से कम तीन दिन तक हमें दोहराना है। और जो Rahul Gandhi बोल दें कैसे भी करके हम गोदी मीडिया वालों को पप्पू साबित करना है, नहीं तो हमारी पगार काट दी जाएगी। हाँ जी हाँ दोस्तों, यही हाल गोदी मीडिया का आज रह गया है। कैसे प्रियंका चतुर्वेदी के सामने गुल्लू बिल्कुल गुल्लू की तरह बैठा हुआ है, बिल्कुल छोटा सा गुल्लू की तरह बैठा हुआ है, उसके मुंह से एक शब्द नहीं निकल रहा है चीचा जी के समर्थन में। चीचा जी के झूठ को ये गोल्लू गुल्लू के जैसे सारे के सारे गोदी मीडिया बैठकर इस तरह से प्रमोट करता है कि जैसे चीचा जी घणो ज्ञानी है, इतिहास के बारे में हो या किसी के बारे में हो, चीचा जी का इतना ज्ञान है जैसे शायद विश्व में किसी नेता का ज्ञान नहीं है। इस तरह से गोदी मीडिया पेश करता है। और जैसे गुल्लू का सामना प्रियंका चतुर्वेदी से हो गया, गुल्लू के मुंह से जवाब नहीं है, एक शब्द नहीं निकल रहा है चीचा जी का उस झूठ को लेकर। कैसे धोया है गुल्लू को प्रियंका चतुर्वेदी ने, उसको आप लोगों को पूरा का पूरा दिखाऊंगा। कैसे प्रियंका चतुर्वेदी ने गुल्लू को धोया है चीचा जी का उस बयान को आगे बढ़ाने के लिए, उस पर खबर चलाने के लिए प्रियंका चतुर्वेदी ने बिल्कुल रगड़ दिया है गुल्लू को भी और साथ में डंकापति चीचा जी को भी। उसको आप लोगों को पूरा का पूरा दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले गोदी मीडिया वालों को ये कहना चाहूँगा और भक्तजनों को ये कहना चाहूँगा, तुम लोग पत्रकारिता छोड़कर एक खास पार्टी के दलाली में लग जाओ, एक खास पार्टी का तलवे पर जाकर गिर जाओ, उसी से शायद तुम लोगों को सुकून आ जाए। भले ही देश का बेड़ा गर्क हो जाए, भले ही देश में हिंदू मुसलमानों के बीच में नफरत घुल जाए, भले ही देश में हालत इस तरह से तुम लोग बिगाड़ दो कि हिंदू मुसलमान आपस में लड़ भिड़ कर, आगे के लफ्ज़ तुम लोग जानते हो, आगे के लफ्ज़ में बोलना नहीं चाहूँगा। और आज यही हो भी रहा है। और भक्तों, तुम लोगों को ये कहना चाहूँगा, हाथ जोड़कर विनती करना चाहूँगा कि गोदी मीडिया को देखना बंद कर दो, वरना इस तरह से हालत बिगाड़ देंगे तुम्हारा कि घर में तुम लोगों को खाने के लिए चावल नहीं होगी, रोटी नहीं होगा, लेकिन तुम लोग इस तरह से नफरत में डूबकर मुसलमानों को इसी तरह से निशाना बनाते रहोगे और हाथ में कुछ आने वाला नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ये लोग सुबह से शाम तक झूठ परोसने के अलावा एक भी एक भी सच्ची खबर ये लोग नहीं चलाते। किसी भी खबर को तुम लोग वेरीफाई करो, किसी भी खबर को तुम लोग खुद जांच कर करके देखो कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ तुम लोगों के सामने झूठ परोसते हैं। हाल ही की खबर मैं तुम लोगों को बता रहा हूं, गोदी मीडिया की साजिश बता रहा हूं। कितने दिन कर्नाटका की उस खबर को चलाया गया, प्रज्वल रेवन्ना के बारे में कितने दिन उस खबर को चलाया गया, कितने दिन एक पार्टी को, खास पार्टी को घेरा गया, उस दल को घेरा गया, उस दल के बारे में खबर चलाया गया कि जानते सुनते क्यों प्रज्वल रेवन्ना को चुनाव लड़ाया जा रहा था, सिर्फ और सिर्फ वोट के लिए, जबकि वो इतना बड़ा क्रिमिनल था। जिस तरह से संदेश खाली का खबर को तुम लोगों के सामने पेश किया गया, जिस मात्रा में तुम लोगों के सामने पहुंचाया गया, क्या प्रज्वल रेवन्ना के बारे में भी इस तरह से तुम लोगों को बताया गया? हम्म, आज संदेश खाली की सच्चाई सामने आ रही है, जरा उसको जाकर देखना, उसके बारे में पढ़ना, किस तरह से संदेश खाली की खबर अब झूठी साबित हो रही है। क्या मणिपुर के बारे में जिस तरह से संदेश खाली की खबर को चलाई गई, क्या मणिपुर के बारे में इस तरह से चलाया गया था? अभी भी वक्त है, तुम लोग सुधर जाओ और गोदी मीडिया को देखना बंद कर दो। खैर चलते हैं किस तरह से गुल्लू को प्रियंका चतुर्वेदी ने धोया है, साथ में डंकापति चीचा जी को भी रगड़ कर रख दिया है। देख लो।
मुझे आप ये बताइए, आप बोल रहे हैं कि मुसलमानों को सब दे दिया जाएगा, किस आधार पर प्रधानमंत्री करें? कोई प्रधानमंत्री से पूछ रहा है? किस, आपको क्या लगता है किस आधार पर प्रधानमंत्री बोल रहे हैं? आप लोग सब चला रहे हैं, मीडिया चैनल चला रहे हैं क्या वो प्रधानमंत्री ने मुसलमानों को दे देंगे, मुसलमानों को दे देंगे, किस आधार पे बोल रहे हैं?
नहीं क्योंकि क्योंकि आरोप है वो तो कांग्रेस के मैनिफेस्टो को देखकर कह रहे हैं जिसमें बहुसंख्यकवाद की बात है कि बहुसंख्यकवाद नहीं होना चाहिए।
नहीं, आरोप आर, नहीं, ये इसीलिए, इसी, अच्छा, इसीलिए मैं आज, इसीलिए मैं आज कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो लेकर आई। It's none of my business to carry Congress party manifesto, but it becomes important कि जनता के बीच में मैनिफेस्टो जाना चाहिए। ये जो झूठ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मुंह से निकल रहा है, ये बहुत ही दर्दनाक है। पेज छह, छह और सात है इनके मैनिफेस्टो का, जो इक्विटी की बात करता है, सोशल जस्टिस की बात करता है। आप मुझे इसमें कहीं भी दिखा दीजिए कि मुसलमानों को उठाकर सब दे दिया जाएगा या किसी धर्म के आधार पर दे दिया जाएगा या किसी जाति के आधार पर दे दिया जाएगा। मैं आपको इनवाइट कर रही हूँ, ओपनली कह रही हूँ, पेज सिक्स और सेवन है शायद इसका, हाँ छह और सात।
नहीं पढ़े मैंने ये पेज।
तो आपने जब पढ़ा है तो आप अपने चैनल पे अगर चलाते हैं तो आप झूठ फैला रहे हैं, आप झूठ परोस रहे हैं।
नहीं हम तो चैनल पे लेकिन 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 क्या नहीं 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 पर चैनल पर चैनल पे तो हम जो बयान होते हैं वो दिखाते हैं दोनों तरफ के।
नहीं नहीं, आ, मैं, नहीं, नहीं, मेरा क्वेश्चन ये है अमीश जी, ये इंपॉर्टेंट है देशवासियों को ये जानना कि आज हमारे पत्रकार पत्रकार नहीं रहे हैं, वो लाउड स्पीकर हो गए हैं।
जी।
वो जो प्रधानमंत्री ने कह दिया क्योंकि वो पॉपुलर हैं और प्रधानमंत्री जो बोलते हैं बड़े अच्छे वक्ता हैं तो उन्होंने बोल दिया तो सत्य ही होगा। तो ये कहीं ना कहीं दूरी है। पर बट एनीवे, वो
पर आपका आरोप है कि प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं।
आरोप नहीं है, मैंने आपको साबित कर दिया है।